अगर आप फ़र्स्ट ईयर या फिर सेकंड ईयर में तो आपका एकेडमिक कैलेंडर थोड़ा सा शिफ्ट हुआ है और उसकी वजह से आपको थोड़ी सी प्रिपरेशन में भी दिक्कत हो सकती है। दो टाइप्स के स्टूडेंट होते हैं जो रेगुलरली पढ़ सकते हैं और दूसरे जो नहीं पढ़ सकते हैं। तो अभी बात करते हैं कि अगर आप coaching नहीं ले रहे हो तो आप कैसे पढ़ सकते हो। Hello guys, welcome to Physics Insight. और आज की इस वीडियो में हम दो टॉपिक्स के ऊपर बात करेंगे। फर्स्ट, अगर आप फ़र्स्ट सेमेस्टर या फिर थर्ड सेमेस्टर में और अभी से IIT JAM की प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, और सेकंड, क्या coaching लेना मस्ट है। So without any further delay let's start. तो सबसे पहले बात करते हैं अगर आप फ़र्स्ट सेमेस्टर में तो आपको क्या करना चाहिए। तो अगर आप अभी फ़र्स्ट सेमेस्टर में तो अभी तक आपने बीएससी का कुछ भी नहीं पढ़ा होगा, तो इस टाइम पे आप क्या कर सकते हैं, अपने बेसिक्स के ऊपर काम कर सकते हैं। तो आप अपने बेसिक को स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं, उसके लिए आप HC Verma पढ़ सकते हैं। अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ में HC Verma पढ़ी है तो आप इरोडोव ट्राई कर सकते हैं। इरोडोव भी इलेवन ट्वेल्थ की ही बुक है, बस इसमें जो न्यूमेरिकल्स हैं वो थोड़े एडवांस लेवल के हैं, तो आप उसको ट्राई कर सकते हैं और इसमें से भी डायरेक्टली एग्जाम में कभी-कभी क्वेश्चंस आ जाते हैं। और आप अगर इस बुक से क्वेश्चंस करते हैं तो जो आपके बेसिक्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। और इस बुक के अलावा आप रेसनिक हैलिडे को भी रेफर कर सकते हैं, वो भी एक काफ़ी अच्छी बुक है। ये सभी बुक्स इलेवन ट्वेल्थ लेवल की हैं, तो आप इनको अभी ट्राई कर सकते हैं, आपके बेसिक्स स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। अब बात करते हैं कि अगर आप थर्ड सेमेस्टर में हैं तो अभी आपने कुछ कोर्सेज तो कर लिए होंगे बीएससी के, राइट? तो आप उन कोर्सेज के न्यूमेरिकल प्रैक्टिस कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि आपके बेसिक्स वीक हैं तो आप HC Verma को रेफर कर सकते हैं और इरोडोव के भी कुछ क्वेश्चंस कर सकते हैं, लेकिन आपको पास ज़्यादा करने का टाइम नहीं होगा, तो इसलिए आप इन चीज़ों को छोड़ भी सकते हैं अगर आपको लगता है कि आपके बेसिक्स स्ट्रॉन्ग हैं तो। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपके बेसिक वीक हैं तो आपको HC Verma एक बार ट्राई कर लेनी चाहिए, एटलीस्ट कुछ पोर्शन कवर कर लेना चाहिए, स्पेशली मैकेनिक्स और ईएमटी, क्योंकि इनके क्वेश्चंस डायरेक्टली भी आ जाते हैं और ये एग्जाम में काफ़ी बड़ा पोर्शन कवर करते हैं, तो आपके लिए थोड़ा सा beneficial होगा। और मैं यहाँ पे एक बात और डिस्कस करना चाहूँगा कि अगर आप फ़र्स्ट ईयर या फिर सेकंड ईयर में तो आपका एकेडमिक कैलेंडर थोड़ा सा शिफ्ट हुआ है और उसकी वजह से आपको थोड़ी सी प्रिपरेशन में भी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि आपके पास जो अब गैप मिलता है सेमेस्टर के बीच में वो वाला गैप कम हो जाएगा। तो आपको अभी से तैयारी अगर स्टार्ट करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा beneficial होगा, क्योंकि आपको अलग से टाइम इस बार नहीं मिलेगा। जो गैप होंगे आपके सेमेस्टर के बीच में वो काफ़ी कम होने वाले हैं, क्योंकि एकेडमिक कैलेंडर को पुराने वाले एकेडमिक कैलेंडर पे लाने की कोशिश करेंगे तो उस वजह से आपकी जो समर वेकेशन है या फिर विंटर वेकेशन है उनको कम कर दिया जाएगा। तो इस वजह से आपके पास थोड़ा टाइम कम है, तो आप पहले से स्टार्ट करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो ये तो थी कुछ जनरल टिप्स, राइट। तो अब बात आती है कि आपको प्रिपरेशन कैसे करनी चाहिए। तो उस चीज़ के लिए मैं पहले से वीडियो बना चुका हूँ, तो आप वो चीज़ देख लेना कि आपको कौन सा सब्जेक्ट पहले करना चाहिए, कौन सा बाद में करना चाहिए। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और यहाँ ऊपर आई बटन में भी शो हो जाएगा, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। देखो, प्रिपरेशन की जो टेक्निक्स है वो हर ईयर के लिए सेम रहेगी कि ये वाला सब्जेक्ट पहले करो, ये वाला बाद में करो, बस आपके लिए जो टाइम लिमिट है वो अलग है। थर्ड ईयर वालों को थोड़ी ज़्यादा एफर्ट लगाने पड़ेंगे अभी।
और फ़र्स्ट सँकेंड ईयर वाले थोड़ा रिलैक्स रह सकते हैं, लेकिन ऑर्डर आपको भी वही रखना पड़ेगा। तो आप वो वाली वीडियो देख लेना उस चीज़ के लिए। तो अभी बात करते हैं सेकंड पॉइंट के बारे में कि coaching लेना मस्ट है क्या। तो देखो, coaching लेना मस्ट नहीं है। अब देखो, दो टाइप्स के स्टूडेंट होते हैं जो रेगुलरली पढ़ सकते हैं और दूसरे जो नहीं पढ़ सकते हैं। तो अगर आप फ़र्स्ट ईयर या फिर सँकेंड ईयर से प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं और आपको लगता है कि आप रेगुलर रह रहे हैं और एग्जाम क्लियर कर जाएंगे, तो coaching लेने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप coaching लोगे तब भी आपको सेल्फ स्टडी करनी पड़ेगी, राइट। तो बिना coaching के भी आप वो कर सकते हो अगर आप कर पा रहे हैं तो। और आपको ये लगता है कि आप रेगुलर नहीं रह सकते हैं, जैसे मेरा एग्जांपल है, मैं भी रेगुलर नहीं रह पाता हूँ, तो इसलिए मैंने coaching को प्रेफर किया था। तो अगर आपको लगता है कि आप रेगुलर नहीं रह पाएंगे तो आप coaching ले सकते हो, आपका ज़रूर बेनिफिट होगा। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि आप coaching ले रहे हो तो आपको एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा, आपको मेहनत तब भी करनी पड़ेगी। और ये भी नहीं है कि आप coaching नहीं ले रहे हो तो आपका एग्ज़ाम क्लियर नहीं होगा। आपको काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे जिन्होंने बिना coaching के भी काफ़ी अच्छी रैंक सिक्योर की है। और मैं पर्सनली तीन लोगों को जानता हूँ जिन्होंने मेरे वाले ईयर में बिना coaching के टॉप टेन के अंदर रैंक सिक्योर की है। तो ऐसा नहीं है कि आप बिना coaching के एग्ज़ाम क्लियर नहीं कर सकते हो या गुड रैंक नहीं लेके आ सकते हो। अगर आप करना चाहेंगे ना तो बिना coaching के भी कर सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है। और जो हमारे बैच से ए आई आर वन था उसने भी coaching नहीं ली थी। तो अब ये आपके ऊपर है कि आपका सब्जेक्ट में कितना इंटरेस्ट है, आप उसको कितना पढ़ते हो और कैसे पढ़ते हो। तो बिना coaching के भी एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा, उसकी टेंशन मत लो। तो अभी बात करते हैं कि अगर आप coaching नहीं ले रहे हो तो आप कैसे पढ़ सकते हो। आपको ऑनलाइन मटेरियल मिल जाएगा, यूट्यूब पे भी काफ़ी सारा मटेरियल है, तो आप उसको रेफर कर सकते हो। जैसे मेरे एक फ्रेंड का भी चैनल है फिजिक्स अध्ययन, तो उसके ऊपर भी काफ़ी अच्छा मटेरियल है और वो अभी भी कंटिन्यूसली उसके ऊपर अपलोड कर रहा है, तो आप उसको रेफर कर सकते हो। और आपके पास एन पी टी एल के भी लेक्चर्स अवेलेबल हैं यूट्यूब पे, आप उनको भी रेफर कर सकते हो। और बाकी आप स्टैंडर्ड बुक्स को रेफर करो, बुक्स की लिस्ट मैंने अपनी रिकमेंडेशन दे रखी है जो मैं सजेस्ट करता हूँ आपको लिए पढ़ने के लिए। और आप कोई भी बुक पढ़ सकते हो, ऐसी बात नहीं है कि उन्हीं बुक से पढ़ना, आप कोई भी बुक पढ़ सकते हो आपकी पसंद की, जो आपको अच्छी लगती है, जिस लैंग्वेज के साथ आप सूटेबल हो उसको पढ़ सकते हो। बस ये ज़रूर देख लेना कि आपका पूरा सिलेबस कवर हो रहा है, ठीक है। अगर सिलेबस आपका वो बुक्स कवर कर रही हैं तो कोई इश्यू नहीं है। और अगर आप सिर्फ IIT-JAM के पर्सपेक्टिव से पढ़ना चाहते हैं तो आप किसी coaching का मटेरियल रेफर कर सकते हो। कुछ आपको मटेरियल ऑनलाइन भी मिल जाएगा उनका, और कुछ आपको परचेज करना पड़ेगा, नहीं तो सॉफ्ट कॉपी तो ऐसे घूमती रहती है, आप उनको भी रेफर कर सकते हो। तो इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, और अगर अभी भी कोई डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, and I will see you guys in the next one.